हेलो दोस्तों, मैं हूँ आपकी दोस्त प्रीति आपके साथ। क्या आप भी बिना लहसुन प्याज टेस्टी सब्जी खाना पसंद करते हैं? तो एक बार इस तरीके से बनाइएगा कच्चे केले की सब्जी, बहुत ही टेस्टी लगती है। आइए रेसिपी शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च और दो टमाटर। शिमला मिर्च को पहले हम इस तरीके से लंबाई में कट कर लेंगे। इसका जो बीज वगैरह है, ऊपरी पार्ट है, उसे हम अलग निकाल देंगे और उसे हम लंबे लंबे पीसेस में कट कर लेंगे। देखिए, मैंने शिमला मिर्च को इस प्रकार से कटिंग कर ली है। अब मैंने यहाँ पर ली है दो टमाटर। टमाटर को हम रफली चॉप कर लेंगे। टमाटर की हमें प्यूरी बनानी है। बड़े साइज़ का टमाटर हो तो आप एक भी ले सकते हैं। साथ ही हम डालेंगे इसमें दो या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से हरी मिर्च। टमाटर और हरी मिर्च को हम मिक्सी में अच्छे से पीस कर इसकी प्यूरी बना लेंगे। अब हम इसके लिए एक चटपटा सा मसाला तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी में लिया है लगभग दो से तीन टेबल स्पून दही। दही फ्रेश लीजिएगा, बिल्कुल भी खटास इसमें नहीं होना चाहिए। इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक चुटकी हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून या फिर अपने टेस्ट के हिसाब से लाल मिर्च का पाउडर। सभी मसालों को हम दही में अच्छे से यहीं पर मिक्स कर लेंगे। इस प्रकार दही में मसाले मिक्स करके हम दही यदि सब्जी में डालते हैं तो हमारा दही वो फटता नहीं है। अब मैंने यहाँ पर लिए है चार मीडियम साइज़ के कच्चे केले। कच्चे केले को मैंने एक से दो सीटी लेकर कुकर में अच्छे से पका लिया है। केले हमारे अच्छे से पक गए हैं और ठंडे होने के बाद मैंने इसके छिलके अलग निकाल दिए हैं। हमारे केले के हम ठंडा होने के बाद में इसके इस तरीके से थोड़ी सी लंबाई में पीस कर लेंगे। केलों को पकाने के बाद में हल्का सा ठंडा होने दीजिएगा, उसके के बाद पीस कीजिएगा तो वो एकदम से मैश नहीं होगा। इतनी सब्जी से हम लगभग घर के तीन से चार सदस्य को आराम से ये पुर सकती है। अब मैंने यहाँ पर रखी गैस पर एक कढ़ाई, इसमें डाला है एक टेबल स्पून तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है। इसमें हमने डाला है वन एट टी स्पून जीरा। जीरा हमारा अच्छे से चटक जाए, अब इसमें डाल देते हैं हमारी कटी हुई शिमला मिर्च। साथ ही इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, जिससे हमारी शिमला मिर्च अच्छे से पक जाए। हल्का सा हम तेल में शिमला मिर्च को सौते करेंगे। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं एक चुटकी हल्दी का पाउडर। हमने हल्दी पाउडर पहले भी मसाले में डाला था, आप उसी प्रकार से इसमें सब्जी में यूज़ कीजिएगा। शिमला मिर्च को हमें एकदम भी मैश करते हुए नहीं पकानी है। हल्का सा हमारी शिमला मिर्च में क्रंच रहेगा तो सब्जी में खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। हल्का सॉफ्ट होने तक इसे हम पकाएंगे। देखिए, हमने दो से तीन मिनट तक शिमला मिर्च को पकाया है। हल्की हल्की से हमारी शिमला मिर्च पकने लगी है, पूरी एकदम से मैश नहीं हुई है। अब जो हमने कच्चे केले के पीस करके तैयार किए थे वो इसमें हम डाल देते हैं और साथ ही हम मिर्च के साथ में कच्चे केले को भी अच्छे से इसमें सौते कर लेंगे।
कच्चे केले हमारे अच्छे से पके हुए ही हैं। इसे हम एक से दो मिनट के लिए केवल इसके हाथ में सौते करना है। इस तरीके से हम यदि पहले तेल में से थोड़ा सा सौते करने से हमारी सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। वापस से मैंने गैस पर कढ़ाई रखी, इसमें हमने डाला है दो टेबल स्पून तेल। तेल हमारा गर्म हो गया, इसमें हम डालेंगे वन एट टी स्पून जीरा, हमने पहले भी डाला था उस हिसाब से भी यूज़ कीजिएगा। एक पिंच हींग। यहाँ पर आप गैस को बिल्कुल कम कर देंगे। तेल का जो टेम्परेचर है वो एकदम हाई नहीं होना चाहिए, हल्का सा गर्म होना चाहिए हमारा तेल। इसमें जो हमने दही में सारा मसाला फेंट कर रखा था वो इसमें हम डाल देंगे और गैस की फ्लेम को हम कम करके इसे चलाते रहेंगे। यदि हमारा तेज तेल गर्म होता है तो हमारा दही फट भी सकता है। इसका तापमान यदि आप कम रखेंगे तो दही फटेगा नहीं। एकदम स्लो फ्लेम पर हम दही को अच्छे से मसालों के साथ में थोड़ा सा सौते करेंगे। एक तो हमारा जो तेल है वो तेज़ गर्म नहीं हो, साथ ही हमारा दही में खटास नहीं होगी तो दही हमारा बिल्कुल भी नहीं फटेगा। एक बार आप इस तरीके से कच्चे केले की सब्ज़ी बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। बिना लहसुन प्याज एकदम टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार होगी। दोस्तों मेरी आपसे एक प्यारी सी रिक्वेस्ट है, यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। एक प्यारी सी कमेंट देके आप मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। देखिए दही के साथ में मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं, इसमें से आसपास से ऑयल छूटने लगा है। अब यहाँ पर हम मीडियम फ्लेम पर ही जो हमने टमाटर की ग्रेवी तैयार की थी वो भी डाल देंगे और हम टमाटर की ग्रेवी को अच्छे से यहाँ पर भुनेंगे। देखिए तीन से चार मिनट तक हमने टमाटर की ग्रेवी को भी अच्छे से पकाया है। आप देख रहे हैं बहुत ही अच्छे से हमारी जो टमाटर की ग्रेवी है वो अच्छे से भून गई है और इसमें से ऑयल भी अलग होने लगा है। हम सब्जी की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए इसमें डालें थोड़ा सा पानी। आप जिस प्रकार की सब्जी रखना चाहते हैं, सूखी जितनी लिक्विड, उस हिसाब से आप इसमें पानी डालेंगे और हम पानी डालने के बाद इसमें एक से दो उबाल आने देंगे। साथ ही इसमें हम डाल देते हैं एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, थोड़ा सा हाथों से इसे क्रश करके डाल लेते हैं। ग्रेवी में हमारे उबाल आ गया, इसमें जो हमने कच्चे केले शिमला मिर्च फ्राई करके रखी थी वो सारा इसमें हम डाल देते हैं। सब्जी में हम एक उबाल और आने देंगे, जिससे हमारी जो केले शिमला मिर्च में अच्छे से जो सब्जी का मसाला है वो अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। केले हमारे पके हुए हैं, शिमला मिर्च को हमने पहले से सौते कर लिया है। ज़्यादा हमें सब्जी को पकाने की आवश्यकता नहीं है। एक से दो मिनट हमारी सब्जी में उबाल आ जाए, इतना ही हमें इसे पकाना है। जब हमने केले को सोते किया था उस समय हमने थोड़ा सा नमक डाला था। आपको यहाँ पर टेस्ट कर लीजिएगा, नमक की ज़रूरत लग रही है तो थोड़ा इसमें आप नमक को डाल लें। सब्जी में हमारे एक उबाल आ गया है, अच्छे से हमारी सब्जी में जो मसाले हैं वो मिक्सअप हो गए हैं। इसमें हम डालें थोड़ा सा गरम मसाले का पाउडर, अच्छे से मिक्स करके गैस को हम बंद कर देते हैं। आज मेरे पास हरा धनिया उपलब्ध नहीं है, आप सब्जी में ऊपर से हरा धनिया डालिएगा और भी सुंदर दिखेगी सब्जी हमारी। देखिए हमारी कच्चे केले की टेस्टी सब्जी बनकर तैयार है। आप इसे रोटी पराठे किसी के साथ भी खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। Thank you.